आखिर अमने वही किया जो हम नहीं चाहते थे आज तक एक बात मेरी समझ में नहीं आई आखिर आप चाहते क्या क्या आप ये चाहते हैं कि एक के बाद एक की मौत होती रहे और हम चुपचप देखते रहे पहले डॉक्टर गुपचा की मौत हो गई फिर आली मारा गया आज इस प्रलनाथ के पिले ने मुझबर गोली चलाई ये तेकिये अगर मैंने बुलेट प्रूप जाकेट नहीं पाई नहीं होती तो मरने वालों की लिस्क में मेरा भी नाम जूट जाता लेकिन इसने तुम पर गोली क्यों चलाई क्योंकि मैंने इसे मजबूर किया था इसके खिलाब सारे सबूत मैंने पहले ही कठा कर ले थे सवाल था उंगलियों के निशान का जो इस रिवालवर पर मौजूद है एक बात मैं दावे के साथ कह सकता हूं सर आनिता चोजरी का कातिल और राधा टंडेल से शरी संबन रखने माला यही आरा सिकनाथ डियाई जी के बेटे संजे को फसाया है क्योंकि वो अपने बाप के कातिल का चश्म दीद कवाह है वागे अब हम इसे उच्छे स्विताल मिले जाएंगे जहां इसके अंदर के छुपड़े हुए राज एक बीमारी की तरह बहार आ जाएंगे जो दुश्मन यहां बादा गया समझो उसकी अर्थी उठ गई हमारा यह हथ्यार आग उगलता है जो कुछ हमने पूशा अगर उसका जवाब तुनने सच-सच नहीं दिया तो यह हथ्यार तुम्हें जरा डालेगा मगर आप क्या थे क्या हैं प्रलैनात गिर्णा स्वामी तुम्हारा बाप है आजी आजी और अब वही इस देश को खक्भण कर ने की तैयारियां कर रहा है आजी आजी पलकुल मुझे माफ कर दो मुरू यालन दो ने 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 मैं बता रहू मैं सम मताता हूँ मेरे बाप का अखलप ला इन किया है मुझे छोड़ो मुझे मेर बाचे व को लगने जर जरी वे उचया ताव नियू मेर बाचा के लगने के बाचे लगने प्रॉसर को बाचे नह वे नहां